तो ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए नीचे आप सभी को रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करके जो है आप हमारे चैनल के साथ बड़े आराम से जुड़ सकते हैं।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि गूगल पे का अकाउंट जो है आप अपने मोबाइल पर कैसे बना सकते हैं। यहाँ पे क्या-क्या पूछता है, क्या-क्या भरना पड़ता है, क्या-क्या करना पड़ता है, इन सभी चीज़ों के बारे में जो है इस वीडियो में मैं आप सभी को एकदम सरल तरीके से जो है समझाने की पूरी कोशिश करूँगा। तो चलिए बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले जो है आपको गूगल पे एप्लीकेशन को अपने मोबाइल पर इंस्टॉल करना पड़ेगा। अगर आपके मोबाइल पर पहले से ही गूगल पे का एप्लीकेशन है तो उसको जो है आप डिलीट कर दीजिए, मिटा दीजिए। मिटाने के बाद जो है आपको करना क्या है कि आपको जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मान के चलिए अगर हमारी वीडियो जो है कुछ इस प्रकार से आपके स्क्रीन पे चल रही है तो आपको करना क्या है कि नीचे की तरफ आपको यहाँ पे मोर का ऑप्शन दिखाई देगा। तो ये वाले मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ना तो ऐसे जो है कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा और यहाँ पे लिखा होगा भैया लिंक, और यहाँ पे जो है आपको एक लिंक दिखाई दे रही होगी। तो इस लिंक पे जो है आपको कर देना है क्लिक, और क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपका जो एप्लीकेशन है गूगल पे का वो ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि हमारा प्ले स्टोर ओपन हो चुका है और यहाँ पे जो है आपको इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, चलिए जो हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है, इसको जो है हम ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ओपन का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे आपको कर देना है क्लिक।
तो दोस्तों यहाँ पे जो है हमने गूगल पे एप्लीकेशन को अपने मोबाइल पे इंस्टॉल करके ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद जो है यहाँ पे पूछेगा आपके बैंक से जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है ना, उसको जो है आपको इस बॉक्स में भरना पड़ेगा। अभी यहाँ पे जो है आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, यहाँ पे यही वाली गलती जो है बहुत सारे लोग करते हैं। आपके उस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे रिचार्ज होना चाहिए ताकि मैसेज जा भी सके और आ भी सके, तभी जो है आपकी जो सिम है ना वो वेरीफाई हो पाएगी और आगे की प्रोसेस हो पाएगी। तो इस बात को ध्यान में रखकर यहाँ पे जो है अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है, भर देना है। भरने के बाद जो यहाँ पे नेक्स्ट वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करेंगे ना तो आपका सिम जो है वो वेरीफाई होगा। तो वेरीफाई होने में थोड़ी सा टाइम लगता है, हमारा मोबाइल नंबर वेरीफाई हो चुका है। फिर उसके बोलेगा कि भैया क्या आप इसको लॉक रखना चाहते हैं कि नहीं रखना चाहते हैं, तो हम जो है यहाँ पे स्क्रीन लॉक ही सेलेक्ट रहने देते हैं और यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोलेगा कि आप अपने लॉक को ओपन कर दीजिए, तभी जो एप्लीकेशन ओपन होगा। तो हम ओपन कर लेते हैं। अब ओपन करने के बाद जो यहाँ पे न्यू पेमेंट का ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है एक और ऑप्शन आ जाता है यहाँ पे गो it का, इस पर क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद जो है आपसे परमिशन पूछेगा, तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट का परमिशन मांग रहा है, तो भैया जो है हम यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर देते हैं।
जैसे क्लिक करेंगे तो उसके बाद जो है आपको बैंक ऐड करना पड़ेगा। बैंक ऐड करने के लिए ऊपर की तरफ यहाँ पे किनारे पे ये वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेंड मनी बैंक अकाउंट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे ही क्लिक करेंगे तो उसके बाद जो है आपको यहाँ पे अपने बैंक को सेलेक्ट करना पड़ेगा कि आपका स्टेट बैंक है कि कौन सा है। तो हम जो है अपना बैंक सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पे पूछेगा कि कौन सी सिम है जो आपके बैंक से लिंक है, तो सिम वन है कि सिम टू है, जो भी हो सेलेक्ट कर लीजिए। कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे मैसेज का है तो अलाउ क्लिक पे क्लिक कर देते हैं, फिर मैसेज जाता है। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपका आता है बैंक। ठीक है, आपका खाता संख्या लास्ट में दिखाई दे रहा होगा, तो यही जो है हमारा अकाउंट है। तो इसको जो है आपको कर लेना है सेलेक्ट। ठीक है, तो चलिए जो हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद जो है आपसे पूछेगा कि जो भी आपने अकाउंट सेलेक्ट किया उसका एटीएम का लास्ट छः डिजिट का अंक यहाँ पे टाइप करना है और एक्सपायरी डेट कब हो रहा है उसको टाइप करना है। तो यहाँ पे जो है एटीएम में देख सकते हैं कि सिक्स डिजिट और एक्सपायरी डेट कहाँ कहाँ पे होता है, तो उन दोनों चीज़ों को जो है यहाँ पे भरना है। अब जैसे ही भरेंगे तो उसके बाद जो है आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद जो है आपके उसी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा और ओटीपी यहाँ पे जो है आपको भरना पड़ेगा। तो ये ऑटो फिल हो जाता है वैसे मोबाइलों में। फिर उसके बाद जो है राइट का निशान दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक कर देना है। फिर भैया बोलेगा कि छः अंकों का जो है आप यूपीआई पिन बनाइए, तो आपको जो है इस पिन को बनाना पड़ेगा और इस पिन को जो है शेयर नहीं करना है, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे डाल दीजिएगा। फिर राइट के निशान पे क्लिक करेंगे तो फिर से बोलेगा कन्फर्म करिए, तो उसी पिन को जो है आपको दोबारा डालना है। फिर से राइट पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारा जो फ़ोन पे का सॉरी गूगल पे का जो अकाउंट है ना वो बन चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों कुल मिलाकर इस तरीके से जो है ना आप अपने गूगल पे का अकाउंट बना सकते हैं। ये ये प्रोसेस होती हैं और काफ़ी मेहनत से जो मैंने ये वाली वीडियो बनाई है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। अगर आपके मन में कोई भी सवाल रहता है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।